मंत्री निर्मला सीतारमण ने मंगलवार को लगातार सातवीं बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड बनाया। एक घंटे तेईस मिनट के भाषण में उनका फोकस शिक्षा, रोजगार, किसान, महिला और युवाओं पर रहा। बता दें कि बजट में महिलाओं और लड़कियों को लाभ पहुंचाने के लिए तीन लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया जाएगा। इससे महिलाओं से संबंधित योजनाओं को और सशक्त बनाया जाएगा। बजट में महिलाओं का कार्यकाल, कार्यबल बढ़ाने पर फोकस किया गया है। इसके लिए वित्त मंत्री ने इसके लिए अलग से प्रयास करने की घोषणा की। बजट में रायपुर की महिलाओं की क्या उम्मीदें थीं और कितना यह बजट सार्थक हो सकता है, इसे लेकर महिलाओं से खास बातचीत की हमारी संवाददाता दामिनी बंजारे ने।
निर्मला सीतारमन ने एक बार फिर से जो है बजट पेश किया। आपको बता दें कि यह उनका बजट जो है वो सातवीं बार पेश किया गया है, जो कि लगातार मोदी सरकार रहने के बाद जो है ये बजट पेश किया गया। आपको बता दें कि इसमें शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार और कृषि और युवाओं पर ज़्यादा फोकस किया गया है। ऐसे में हमारे साथ कुछ महिलाएं हैं, उनके लिए बजट कितना खास है, उनका क्या मानना है, सीधे उन लोगों से ही चर्चा करेंगे, उनसे ही जानेंगे उनका क्या कुछ कहना है। मैम, निर्मला सीतारमन जी जो है वो एक महिला है और सातवीं बार उन्होंने बजट पेश किया है। ये महिलाओं के लिए आप कितनी बड़ी जो है खुशी की बात मानते हैं, क्या मानते हैं इस बजट को?
मेरे को कुछ बताए।
किस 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 प्रकार से मानते हैं बजट को?
रोज़गार के चांसेस खुलेंगे।
जी
हम घरेलू काम करते हैं।
जी
हम लोगों के लिए आगे बढ़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और लोन वगैरह भी मिलेगा, सहायता मिलेगी।
मैम, आप भी हैं, किस प्रकार से इस बजट को देखती है मैम? सातवीं बार बजट पेश हुआ है।
देखिए, अब बजट पेश तो हुआ है, लेकिन बजट से उतना हम वो नहीं है, खुश नहीं है, क्योंकि अभी कैंसर का दिखा रहे थे, मैंने देखा है कि कैंसर की दवाइयों में कुछ उन्होंने छूट दी है, तो कैंसर का ट्रीटमेंट ही आज इतना महंगा है कि एक कीमो कराने जाते हैं तो साढ़े सॉरी डेढ़ लाख रुपए लगता है। तो उसकी पांच सर्किल होती है, पांच सर्किल में होता है साढ़े सात लाख रुपए ऐसे ही हो जाता है। अब उसमें वो कितना कम करेंगे, पाँच हज़ार करेंगे, दस हज़ार करेंगे या बीस हज़ार करेंगे, पचास हज़ार करेंगे, वो हमको पता नहीं है अभी। हम चाहते हैं कि बजट हमारे मतलब सही से बजट हो। हाँ, तो उस बजट और इसमें महंगाई को मिला के मैं दो शब्द बोलूँगी। पहले मुट्ठी भर पैसे लेकर झोले भर राशन लाते थे, अब झोले भर पैसे लेकर मुट्ठी में राशन लाते हैं। हाय महंगाई महंगाई महंगाई, हाय महंगाई महंगाई महंगाई, दुहाई है दुहाई, तू कहाँ से आई, तुझे क्यों मौत ना आई, हाय महंगाई महंगाई महंगाई। आखिरी में यही कहना चाहूँगी कि जो भी बजट आए तो वो हम गृहिणियों के लिए भी महंगाई के उससे थोड़ा सा कमाना चाहिए।
मैम, जैसे इन्होंने तो गीत के माध्यम से बता दिया कि किस प्रकार से महंगाई बढ़ी हुई है, आपके लिए कितना खास ये बजट रहा, क्या कुछ विशेष?
सभी वर्गों के लिए तो अच्छा हो गया, लेकिन महिलाओं के लिए अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि हम गृहिणी अपने बजट के अनुसार घर चलाते हैं तो महिलाओं का विशेष ध्यान देना चाहिए। वो लोन और आपके उद्योग के लिए किया वो ठीक है, वो तो जो घर से काम करती उनके लिए, पर जो घर का बजट चलाती उनके लिए महँगाई कम होना चाहिए।
सरकार कहती है ये महिलाओं के लिए फ़ायदे का बजट है, लेकिन मुझे नहीं लगा ये फ़ायदे का बजट। प्लास्टिक का रेट बढ़ा दिया गया। आज किस परिवार में प्लास्टिक का उपयोग नहीं किया जाता? गोल्ड सिल्वर का रेट हज़ार, दो हज़ार, उससे ज़्यादा तो कम नहीं हुआ होगा। वो ही बहत्तर हज़ार है गोल्ड का रेट, जो आज सत्तर हज़ार हुआ है, उससे ज़्यादा कम नहीं हुआ है। जीएसटी लगाई जाती है, आज हर चीज़ में जीएसटी लगाई जाती है।
क्षेत्रों में भी सुधार होना था मतलब।
हाँ ये सब चीज़ों को लेकर मोदी सरकार को भी थोड़ा सा कहीं कहीं गलत है और गरीबों के लिए तो अभी महँगाई के लिए बहुत ही गलत हो रहा है।
तो जैसे कि आपने खुद भी सुना इनका क्या कुछ कहना था, आपको बता दें कि जिस प्रकार से बजट आया है, सातवीं बार मोदी सरकार की ओर से जो है बजट पेश किया गया, जिसमें निर्मला सीतारमन ने ये बजट पेश किया। लगभग एक घंटे तेईस मिनट ये पूरा बजट का कार्यक्रम जो भाषण था वो चला, जिसके बाद लोगों को राहत देने का प्रयास जो है कहीं ना कहीं सरकार देते नजर आई। ये यह जो है उनका एक ओर से जो है कहना हुआ। अब देखने वाली बात यह है कि आने वाले समय में इससे कितना लाभ जो है वो जनता को हो पाता है। कैमरामैन भूपेश जांगड़े के साथ दामिनी बंजारे, I N H twenty four seven Raipur.